हमें हसाने गुदगुदाने और खिल खिलाने वाले सतीश कौशिक हमेशा के लिए अलविदा कह गए पंचितत्प में विलीन हो गए सतीश कौशिक चाचट साल के थे काडियक अरेस्ट के वज़ो सी वो अब हमारी बीच नहीं है फिल्म इंडस्ट्री तो छोड़ो आम जनता के लिए ये खबर बेहत ही दुखत रही लोग सतीश कौशिक के अदाकारी के कायल थे हर उम्र के लोग उनके रोल को खूब पसंद करते थे पतनी और 11 साल की बेटे के लिए ये मुश्किल की घड़ी है विगरी दोस्तन पमखेर समीत पूरा बॉलेवर्ड इंडस्ट्री उनके जाने से दुखी है सभी की आँके नम हैं सतीश कौशिक दिलखुश अंसान थे सबको बस हसाते ही रहते थे सो से ज़ादा फिल्म में इन्होंने की वो बात अलग है कि सतीश ने ज़ादा तर रोल कॉमेटी ही किये पर समय के साथ उस तरह परसनियालिटी में बदलाव आता है उसी तरह अक्टर के करदारों में भी बदलाव आया सेरिस रोल से लेकर इन्होंने एक पिता, भाई, वकील और न जाने कितने ऐसे किरदार बड़े परते पर निभाए जोने देखकर हर किसी नेंगी किवर प्रिशन साही की सपोर्टिंग डोल में भले ही सतेश नजर आते रहे पर फिल्मों में जान यही फोकते दिखते थे सतेश कौशिक को खाल ही में रिलीज हुई फिल्म चत्रिवाली में देखा गया था अक्टर ने रतनलामबा के कॉमेक करदार को निभाया था अभी अक्टर की एक और फिल्म बच्ची है जो दर्शकों के बीच रिलीज होनी बाकी है वो है कंगना रनौत के फिल्म एमर्जनसी पिदान मंत्री इंदिरा गांधी के कारेकाल के दौरा अगरी बार सतीश को इसे फिल्म में देखा जाएगा फिल्म सतीश और अक्षा मंत्री जग जीवन राम करो प्ले करते नजर आएंगे पिछले दिनों जब फिल्म में सतीश कौशिक का फिर्स लुक रिवील हुआ था तो वह सफेद बहुत एक्साइट थे सफेद बाल की तारीफ की थी चलिए आपको रक्षा मंत्री जग जीवन राम के बारे में बता देते हैं जिनका रोल सतीश नीव प्ले किया है जीवन राम एक सोतंतरता सेनानी थे निवाबु जी के नाम से भी जाना ज्यादा था जीवन राम भारतिये राजणीदिक इतहास में सबसे स कॉंग्रेस पाजी से स्टीफा दे दिया था खुद की एक अलग पाजी बनाए थी नाम था कॉंग्रेस फॉर डेमॉक्रेसी साल उनीस सोततर के आम चुनाओं में जग जीवन राम के विजए हुई थी इस दोरान उन्हें रक्षा मंत्राले संभालने के लिए दिया गया था यहां से इनकी जन्नी की शरवात हुई इसी रूल के साथ अब सतीश कौशिक हमें नहीं दिखाए देंगे लेकिन उनका यह अंदाज उनका लोगों का हसाना खुशाना रखना हांसी खुशी के साथ में उनकी फिल्में लोगों के जहन में हमेशा रहेंगी